नमस्कार प्यारे मित्रों, कैसे हैं आप सभी? Sevarth classes में आप सभी प्यारे मित्रों का स्वागत है। हम लोग क्या देख रहे थे भाई, तो reasoning में आज हम लोग DICE देखेंगे, DICE में आगे बढ़ेंगे। दो क्लास हो चुका है DICE में। चलिए तो आज DICE को हम लोग को निपटारा कर देना है, ठीक है ना। उससे पहले आप लोग हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। देखिए एक महत्वपूर्ण चीज है जो छूट गया था, अभी जान लीजिए। ये DICE है, ठीक है। अगर एग्जाम में पूछे कॉर्नर की संख्या, DICE के कॉर्नर की संख्या बताओ, तो देखिए कॉर्नर की संख्या भी एग्जाम में पूछ सकता है आपसे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि किसी के विपरीत क्या है यही पूछे। और साइड्स की संख्या, कितने साइड्स हैं, नंबर ऑफ साइड्स, ठीक है, एन ओ, ठीक है, नंबर ऑफ साइड और नंबर ऑफ कॉर्नर, ठीक है, बात को समझिए। तो ये पासा मान लीजिए महाभारत काल का पासा है ये। इसमें क्या है, अगर इसको छोटा कर देंगे तो वर्तमान का पासा है जो लूडो के रूप में आप लोग खेलते हैं, लूडो किंग खेलते हैं ना। तो देखिए कॉर्नर ये हो गया एक दो तीन चार, इसी प्रकार इधर पलट देंगे एक दो तीन चार, चार और चार आठ कॉर्नर, ठीक है। इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं होता, इसमें कंफ्यूजन नहीं है। कंफ्यूजन यहां है जब किनारे हम जोड़ेंगे, देखिए किनारे, एक किनारा, दूसरा किनारे, तीसरा, चौथा किनारा, चार इधर हो गया, यानी कि चार इधर भी होना चाहिए, एक एक दो तीन चार, आठ किनारा हो गया। यहां तक तो सबों को अच्छा समझ में आएगा, लेकिन बच्चे कहां कंफ्यूज होते हैं इसमें, यहां पर जब इस साइड का किनारा हम जोड़ते हैं तो एक दो, ये दो ही हमें काउंट करना चाहिए, क्योंकि ये किनारा जो है इस साइड को काउंट करने के दौरान ये किनारा काउंट हो चुका है, लेकिन बच्चे इसी किनारे को दोबारा काउंट कर लेते हैं, ठीक है। देखते हैं चार साइड छह साइड है तो छह चौक चौबीस, लेकिन वैसा नहीं होना है, ठीक है ना। तो चार चार आठ हो गया, ठीक है। अब क्या है, एक नौ एक ये दस, एक ग्यारह एक ये बारह आ गया। ये तो, और ये तो ऑलरेडी काउंट हो चुका इधर के काउंटिंग में और इधर के काउंटिंग में। अब क्या है, और बच्चे थोड़ा दिमाग लगाएंगे, अब पासे को इस प्रकार कर दिए, अब कहेंगे ये भी किनारा है, ये भी, अरे भैया ऐसे में तो ये आ ही गया, ऐसा जब किया यहां काउंट किए तो ऐसे भी करे तो ये आ गया ना, तो इसको तो लेना ही नहीं है, ठीक है ना। तो बारह किनारा, ऐसे भी आप जोड़ लीजिए, छह पलक एक साइड चार, छह चौक चौबीस, चौबीस का आधा बारह कर दीजिए, ठीक है। इस प्रकार भी आप देख सकते हैं, इसका दिमाग आप दिमाग माइंड में सेट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखिए क्या है, हम लोगों ने क्या देख रखा है, उचित पासा और अनुचित पासा, ठीक है। ये हम लोगों ने देख के रखा है, उचित पासा अनुचित पासा किसको कहते हैं। तो अगर एक के विपरीत छह है, तीन के विपरीत चार है, पांच के विपरीत दो है, कहने का तात्पर्य है सबों के विपरीत जो है उसका सम सात हो गया, तो ये उचित पासा हो गया, स्टैंडर्ड DICE, उचित पासा या मानक पासा। अब क्या है, तीन पांच दो छह एक चार, तो किसी के मान सात नहीं आ रहे हैं, सात नहीं आ रहे हैं, तो ये हो गया अनुचित पासा, अनुचित यानी नॉन स्टैंडर्ड DICE, ठीक है, अनुचित पासा, ठीक। अब समझिए ये हो गया आपको, अगर इस रूप में हो तो ये देखिए क्या है, अनुचित पासा है। इसका एक और फॉर्मूला है, फॉर्मूला या कंसेप्ट का है कि कभी भी पड़ोसियों का योग सात नहीं होगा, कभी पड़ोसियों का योग सात नहीं होगा, ठीक है, सात से ज्यादा होगा लेकिन सात नहीं होगा, तो वो उचित पासा। अगर पड़ोसियों का योग भी सात हो जाएगा तो वो कभी उचित पासा नहीं रहेगा, वो अनुचित पासा हो जाएगा, जैसे ही एक छह एक सात हो गया, ठीक है ना। अब क्या है, हमने क्या बता के रखा है आपको, अगर इस रूप में पासे हो, एक पासे के दो सतह, दो एंगल से खींचा गया इसका फोटो, दो एंगल को आपके सामने प्रस्तुत किया जाना, तो हमें किसी का भी विपरीत निकालना है तो कैसे निकलेगा, तो सबसे पहले देख लेना है कॉमन क्या है, तो कॉमन तीन है दोनों पासा में। उसके बाद उस कॉमन फैक्टर से, कॉमन नंबर से राउंड क्लॉक क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज आपको संख्या को लेना है। जैसे स्थिति नंबर वन में करेंगे वैसे ही स्थिति नंबर दो में भी करेंगे। तो तीन एक छह क्लॉकवाइज, तो इसमें भी क्लॉकवाइज लेंगे तो तीन पांच और चार।
ये हमारा एक दूसरे का विपरीत निकल गया, तो चार आ गया, ये पांचवा है, तो छठा हमारा क्या हो जाएगा, दो, तीन का विपरीत दो, ऐसे। तो यहीं पर क्या कर सकता है, ये लाल दे सकता है, यहां हरा कर सकता है, यहां पीला कर सकता है, यहां लाल कर देगा, यहां काला करे और यहां सफेद कर दे। कुछ भी, कोई भी कलर ले सकता है, कोई भी कलर ले सकता है। अब पूछेगा विपरीत क्या होगा, तो वही क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज जैसा कि हमने यहां किया है वैसा ही करना है। अब हो सकता है ये लाल पीला हरा काला ना करके आम इमली कटहल जामुन कुछ भी कर सकता है, तो वही फॉर्मूला वैसे ही क्लॉकवाइज जो कॉमन फैक्टर है, जो कॉमन चीजें हैं उसके साथ क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज जस्ट ऐसे करना है। अब क्या होता है एग्जाम में इस डॉलर का प्रयोग किया जाता है, हैज का यहां पर प्रयोग कर सकता है, यहां परसेंट का प्रयोग करेगा, कोई फर्क नहीं पड़ना है, कंसेप्ट हमारा वही रहना है, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज कहां से, तो कॉमन फैक्टर से, कॉमन नंबर जो कॉमन हो दोनों में, यहां पर जो कॉमन आपके पास रहेगा उसी से, ठीक है। चलिए देखिए एग्जामिनर बहुत चालाक होते हैं, आपके सामने डायरेक्ट पासा अगर दे देंगे तो वो समझते हैं कि आप तुरंत हल कर लीजिएगा, तो सोचते हैं वो कि थोड़ा सा क्यों नहीं बच्चों के साथ चालाकी किया जाए। तो देखिए इस रूप में आपके सामने क्वेश्चन रखा जाएगा, इस रूप में आपके सामने क्वेश्चन रखा जाएगा ताकि आप कंफ्यूज हो जाएं, ताकि आप कंफ्यूज हो जाएं। तो यहां पर है ए है, बी है, सी है, डी है, ई है और एफ है। देखिए कुछ भी हो सकता है, यहाँ डॉलर हो सकता है, परसेंट हो सकता है, हैच हो सकता है, एट the rate हो सकता है, कुछ भी, कोई भी सिंबल हो सकता है, लाल हो सकता है, पीला हो सकता है, हरा हो सकता है, एक दो तीन चार पांच छह हो सकता है, उससे कतई घबराना नहीं है। तो देखिए इसमें सीधा कंसेप्ट, सबसे शानदार कंसेप्ट यही है कि जो दोनों फुटंगर वाले हो ना, समाज से परित्यक्त कर दिया गया हो, उसको एक साथ रख लेना है। क्योंकि देखिए किसी का, किसी एक व्यक्ति का दो दुश्मन आपस में मित्र होता है। तो देखिए ये और ये फुटंगर हो गया, समाज से परित्यक्त हो गया, और ये समाज के एक रेखा में ये चारों चल रहा है, तो इन दोनों को आपस में साथ रखना है, ये दोनों एक दूसरे के विपरीत होंगे।
ई का अपोजिट एफ है, ठीक है। अब क्या है, ये सीरियल जो सीधा सीधा खड़ा लाइन देख रहे हैं, स्टैंडिंग लाइन, इसमें क्या है, अल्टरनेटिव, एक को छोड़कर एक दूसरे का अपोजिट होता है। जैसे कि ए का अपोजिट सी हो जाएगा और बी का अपोजिट डी, ठीक है। एक को छोड़कर दूसरा पहले का अपोजिट होगा और दूसरे का अपोजिट एक को छोड़कर चौथा हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए ए का अपोजिट क्या हो गया हमारा, सी हो गया, और बी का अपोजिट डी हो गया, ठीक है। ये अपोजिट, ये इसका अपोजिट, ये अपोजिट। तो देखिए यहां पर कुछ भी नंबर्स हो सकते हैं, यहां पर कुछ भी सिंबल्स हो सकते हैं, यहां पर फल फ्रूट्स के नेम हो सकते हैं। इस पर आपको नहीं जाना है, आपको जाना किस पर है तो कंसेप्ट पर है। अगर इतना भी करके छोड़ दिया जाए, इतना भी अगर ध्यान से आप देखिएगा तो कोई क्वेश्चन नहीं छूटना है आपका। फिर भी आइए कुछ क्वेश्चन हम लोग हल करते हैं इन सभी प्रश्नों पे, ठीक है, इन सभी कंसेप्ट से। देखिए एक क्वेश्चन है आपके सामने, नीचे आप यहां देखें, हम नीचे देख रहे हैं, ठीक है, क्वेश्चन क्योंकि पेस्ट करने जा रहे हैं। नीचे पासे की चार स्थितियां प्रदर्शित हैं, चारों में क्या है, एक पासा है, चार फलक है उसके, चार एंगल से आपके सामने उसको पेश किया गया है। पहला एंगल में है पांच तीन दो, दूसरा है एक चार छह, तीसरा है चार एक पांच और चौथा है तीन एक छह। तो कहा जा रहा है जब पासे के ऊपर एक हो तो पेंदी के पेंदी में कौन सी संख्या होगा। पेंदी कहने से तात्पर्य है नीचे भाग में एक के अपोजिट में क्या होगा। एक के अपोजिट में जब पूछ रहा आपसे तो समझिए एक कहां कहां कॉमन है, आपको ये देखना होगा। तो सबसे पहला देखिए पासे की जो दूसरी स्थिति है, दूसरा एंगल है, उसमें एक चार छह है और तीसरे में भी एक चार छह है। तो देखिए दोनों में दो कॉमन है, एक और चार, तो बच क्या गया, दूसरा जो स्थिति है उसमें छह बच गया और तीसरा में पांच, तो ये छह और ये पांच एक दूसरे का अपोजिट हो जाएगा, क्योंकि जब दो स्थितियां एक पासे का दिखाया जाता है और उसमें दो दो कॉमन हो, जो तीसरा है दोनों में जो बचा हुआ है वही एक दूसरे का अपोजिट होता है, तो यहां छह और पांच हो जाएगा, दूसरा स्थिति पासे का और तीसरे स्थिति से। अब आइए दूसरे का चौथे के साथ देखते हैं, तो दूसरे में एक चार छह है, चौथे में तीन एक छह है। तो अब देखें कि एक और छह जो दूसरा पासा का स्थिति है उसमें और जो चौथा स्थिति है उसमें भी एक और छह आपस में कॉमन है, तो बच क्या गया चार और तीन। तो ये चार दूसरा पासा में जो चार है और चौथा पासा में तीन है, ये दूसरे का अपोजिट हो गया। तो बच क्या गया चार एंगल। जब हम चार संख्याएं एक दूसरे का अपोजिट हमें पता चल गया तो पांचवा एक है, छठा इसका अपोजिट दो हो जाएगा। इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ना ही नहीं, आगे पासे की ओर जाना नहीं है, हमारा आंसर यही हो जाएगा। ठीक है, आइए अगला देखते हैं क्वेश्चन। अब देखिए वही लाल काला हरा सफेद, क्वेश्चन वही रहना है, क्वेश्चन में कोई फर्क नहीं होना है, सिर्फ नाम नोमेनक्लेचर चेंज कर दिया जाता है। ठीक है, ईश्वर के इस बनाए संसार में सब प्राणी का अलग अलग नाम है, ठीक है ना, ढांचे तो वही है, नाक कान आंख मुंह। आइए देखिए निम्नलिखित चित्रों में एक ही पासे के दो विभिन्न स्थितियां दिखलाई गई हैं। देखिए लाल पृष्ठ के विपरीत कौन सा रंग होगा, लाल के विपरीत कौन सा रंग होगा। देखिए पासे के दो स्थितियां हैं, काला सफेद पीला, लाल काला हरा। पहला में था काला सफेद पीला, दूसरा में है लाल काला और हरा। तो देखिए कॉमन क्या है, कॉमन क्या है, तो कॉमन आपके पास दोनों में काला है, ब्लैक, काला यानी ब्लैक, तो ब्लैक ब्लैक। अब क्लॉकवाइज चलिए, तो पहले पासा में क्लॉकवाइज चलेंगे तो पीला और येलो और व्हाइट होगा, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। दूसरे में चलेंगे क्लॉकवाइज तो लाल और हरा हो जाएगा, लाल रेड और ग्रीन, ठीक है। तो पूछा जा रहा है कि लाल पृष्ठ के विपरीत में कौन होगा, इसको छोड़ दीजिए, हमको इसका निकालना नहीं है, लेकिन जो बच जाएगा वही इसका अपोजिट होगा। तो येलो के अपोजिट में रेड है तो हमारा आंसर हो जाएगा येलो, येलो। और अगर पूछता कि व्हाइट सफेद के अपोजिट में क्या है तो ग्रीन, और जो बच गया उसमें वो ब्लैक के अपोजिट में हो जाएगा, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं होना है, सिर्फ आप DICE को समझ जाइए, उसके बाद फिर देखिए कोई समस्या नहीं होना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नीचे की पा, किसी पासे की तीन इस, विभिन्न स्थितियां दी गई है, मतलब तीन फल एंगल से उसका प्रेजेंटेशन किया गया है। पहला में है पांच तीन चार, फिर दूसरा में दो तीन एक, तीसरा में छह चार दो। तो चार के विपरीत सतह पर कौन सा होगा ये पूछा जा रहा है। तो देखिए चार कॉमन कहाँ है, चार देखिए पहला में और तीसरा में दिख रहा है। तो गौर कीजिए, चार के अलावा पांच और तीन है और तीसरा में छह और दो है, केवल यही कॉमन है, एक ही, मतलब ये चार ही जो है पहला स्थिति और और तीसरा स्थिति में कॉमन है। तो आप डायरेक्ट आंसर कर सकते हैं, क्वेश्चन देखने की कतई आवश्यकता नहीं है, केवल एक कॉमन हो जो कि आपका क्वेश्चन है। तो पासे में जो संख्या नहीं प्रदर्शित है वही आपका आंसर होगा। तो पासे में देखिए चार पांच तीन, उसके बाद दो चार छह, यानी कि मिसिंग क्या है हमारा, एक मिसिंग है, तो वही हमारा आंसर हो जाएगा एक। ठीक है, क्यों? क्योंकि जब राउंड क्लॉक एंटी क्लॉकवाइज करेंगे तो पांच तीन का अपोजिट छह दो आएगा, तो बच जाएगा चार, तो चार का अपोजिट हमारा क्या मिलेगा, संख्या एक ही बचा हुआ एक। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। देखिए देखिए ओरिजिनल लूडो का छक्का दिया गया है। एक पासे की तीन विभिन्न स्थितियां नीचे दी गई हैं, दो बिंदुओं के विपरीत कितने बिंदु होंगे? लूडो में क्या होता है, बिंदु होता है, पासा में एक बिंदु, किसी साइड दो बिंदु, किसी साइड तीन बिंदु, किसी साइड चार बिंदु, किसी साइड पांच बिंदु, किसी साइड छह बिंदु होता है। ठीक है, तो ये तीन स्थितियां दिया गया है। पहला में है चार है, दो है, छह है, दूसरा में एक पांच छह, तीसरा में तीन चार पांच। तो पूछा जा रहा है दो बिंदुओं के अपोजिट में क्या होगा। तो एक बात गौर कीजिए, सबसे पहले देखिए क्या ये अपोजिट, ये स्टैंडर्ड DICE तो नहीं, लेकिन नहीं है, क्योंकि दूसरा स्थिति आप देखिए तो छह और एक सात, तो किनारे आपस में सात ऐड हो रहे हैं, इसलिए स्टैंडर्ड DICE नहीं है। तो अब आते हैं कॉमन देखते हैं, कहीं पर दो बिंदु वाला कॉमन है क्या? दो बिंदु कॉमन नहीं है, तो क्या कॉमन है? छह कॉमन है, छह कॉमन है। तो छह जब कॉमन है तो छह के साथ चलते हैं हम लोग, तो छह के साथ चलेंगे तो छह कहाँ कॉमन है? पहला स्थिति और दूसरा स्थिति। तो पहला स्थिति में छह कॉमन है, छह छह। आइए उसके बाद पहला स्थिति में क्लॉकवाइज चलेंगे तो छह दो और चार है, डॉट डॉट के जगह पर हमने एक दो तीन चार लिखा है। ठीक है, तो छह चार और दो, उल्टा हो गया भाई, छह चार और दो। ठीक है, अब आइए दूसरे में स्थिति में चलें तो छह एक पांच, एक और पांच, तो हमसे प्रश्न में आ रहा है दो के अपोजिट क्या होगा, तो दो यहां पर है, अपोजिट पांच, आंसर। कोई दिक्कत? चार का पूछता तो एक हो जाता, छह का पूछता तो जो बच गया तीन ये होता। ठीक है कि नहीं? चलिए आगे देखते हैं। आइए सिंबल वाला क्वेश्चन है, सिंबल है आपके सामने, एक पासे की तीन स्थितियां नीचे दर्शाई गई हैं, डॉलर वाले फलक के विपरीत क्या आएगा, डॉलर वाले फलक के विपरीत क्या आएगा। तो देखिए तीन स्थितियां क्या हैं, पहला स्थिति परसेंट डॉलर स्टार, फिर क्या कहते हैं इसको, ग्रेटर देन लेस देन कह सकते हैं, आपका सिंबल बना हुआ है ऐसे, ये सिंबल बना हुआ है, ठीक है ना, plus dollar plus and, and ये वाला एंड स्टार, ठीक है, ये तीन स्थितियां हो गई। पूछा जा रहा है डॉलर वाले फलक के विपरीत क्या होगा, तो देखिए डॉलर कहां कहां कॉमन है, तो डॉलर पहला स्थिति और दूसरा स्थिति में आपका कॉमन है, उसमें देखिए और कोई कॉमन है क्या, नहीं है। तो इसमें जितने जितने भी सिंबल हैं इनके अलावा जो सिंबल है वही आंसर हो जाएगा। तो इसमें क्या है, एंड नहीं है, तो एंड, यही एंड जो है हमारा आंसर हो जाएगा, जो बच गया वही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर जो प्रश्न में है वही कॉमन हो तो उस दोनों स्थितियों के अलावा, दोनों स्थितियों में जो सिंबल्स हैं, जो नंबर्स हैं, जो लिखे वर्ड्स हैं, उनके अलावा जो बचा हुआ है वही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर ये डॉलर, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब आइए कुछ क्वेश्चन और देखते हैं हम लोग। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या है। एक ही पासे के तीन विभिन्न स्थितियों को दर्शाया गया है, चिन्ह एंड के विपरीत फलक पर कौन सा चिन्ह होगा, हमें ये ज्ञात करना होगा। फिर सिंबल है हमारे सामने, सिंबल, ठीक है। तो आइए देखते हैं पहला पासा की स्थिति में क्या है, हैच है, प्लस है, डॉलर है, फिर परसेंट है, हैच है और ये सिंबल है बड़ा छोटा वाला जो पहले अभी बताया ना, आपका निशान है ये, एंड प्लस और परसेंटेज, ये हमारे सामने क्वेश्चन में है, ठीक है। तो हमें इसको निकालना है भैया, तो कैसे निकलेगा, क्या करेंगे इसके लिए, हमें पूछा जा रहा है क्या एंड के अपोजिट क्या है। तो सबसे पहले एंड खोज लो कहाँ है, एंड क्या कॉमन है कहीं, एंड कॉमन कहीं पर भी नहीं है। तो एंड के साथ वाले में कॉमन है कुछ, तो एंड का साथ परसेंट है तो परसेंट वाला यहां पर कॉमन है। तो परसेंट तीसरा स्थिति और दूसरा स्थिति में आपस में कॉमन है, तीसरा स्थिति और दूसरा स्थिति आपस में कॉमन है, या तो पहला स्थिति और तीसरा स्थिति आप कहीं से भी आंसर निकाल सकते हैं। तो चलिए पहला स्थिति और तीसरा स्थिति से चलते हैं। तो पहला में प्लस और तीसरा में भी प्लस, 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 ठीक है। अब तीनों स्थिति में कहीं से भी आंसर निकाला जा सकता है, प्लस प्लस। अब देखिए क्या है, प्लस का क्लॉकवाइज चलते हैं तो हैज और डॉलर, तीसरा स्थिति में क्या है, प्लस के बाद एंड और परसेंट। तो जब तो हमें एंड दिख गया, एंड का अपोजिट हैच है, तो ये हैच हमारा आंसर हो जाएगा। आगे क्यों बढ़ना है, है कि नहीं। यहाँ दूसरा स्थिति ही चेक किए हमारा आंसर पता चल गया। दूसरा स्थिति में ही चेक कर लेना है, ये तीसरी स्थिति की ओर भागना ही नहीं है। प्लस के बाद हैच आ रहा है, प्लस के बाद क्लॉकवाइज में एंड आ रहा है, डायरेक्ट शॉर्ट में देखना है, प्लस के बाद हैच, एंड के बाद हैच, प्लस के बाद एंड, हमारा आंसर आ गया दूसरा दूसरा। ठीक है, समझने के लिए हम क्वेश्चन को देखना है और सॉल्यूशन कर लेना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं थोड़ा। देखिए मैंने पहले कहा पासे में, पासे में कभी भी आपको ये नहीं देखना है, ये नहीं करना है कि वहां पर लिखा हुआ क्या है, वहां पर सिंबल है, नंबर है, क्या है, उससे कोई मतलब नहीं है। हमें कंसेप्ट पर ध्यान रखना है कि आंसर कैसे हमारा आएगा, आंसर हमारा कैसे आएगा। ठीक है, उद्देश्य हमारा क्या है, कम समयों में आंसर करना, तो देख के ही हल करेंगे। आइए एक प्रश्न देखिए आपके सामने है, उन पासों का चयन करें जिन्हें दी गई सीट की रेखाओं पर मोड़कर बनाया जा सकता है। मतलब कहा जा रहा है, एक आकृति दिया हुआ है और ऑप्शन है आपके सामने, कह रहा है कौन सा कौन सा ऑप्शन जो है ये सही है, कौन सा पासा तैयार किया जा सकता है दिया गया चित्र के अनुसार। तो चार छह एक दो और दोनों साइड फुटंगर में पांच, हमने शुरुआत में ही बताया है इसके साथ क्या करना है। तो देखिए क्या करना है, दोनों फुटंगर वाला एक दूसरे का अपोजिट, हम अगर अपोजिट निकाल लेंगे तो पासा क्रिएट नहीं हो पाएगा। क्या हमसे पासा में क्या होता है, अपोजिट देखना है, जो अपोजिट है वो, वो पास में नहीं होगा, अपोजिट वाला कभी भी साथ में नहीं रहता है, बस जिसमें साथ में नहीं वही हमारा आंसर होगा। तो देखिए पांच का अपोजिट क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, दोनों फुटंगर वाला है। ठीक है, अब चार का अपोजिट एक हो जाएगा, एक अल्टरनेटिव करके, चार के बाद छह है उसको छोड़ देना है, उसके बाद जो एक है उसको ले लेना है, चार का अपोजिट एक, उसके छह का अपोजिट तो जो बच गया छह का अपोजिट दो, जो बच गया वही हमारा हो जाएगा आंसर। तो अब हमारे पास पता है कि ये स्थितियां आ रही हैं, पांच के विपरीत तीन, चार के विपरीत एक, छह के विपरीत दो। अब जिस पासे में भी, जिस पासे में भी एक पांच के किनारे तीन है, चार के बगल में मतलब चार के पड़ोसी में एक है, पांच के पड़ोसी में तीन है, छह के पड़ोसी में दो है, वो पासे सही नहीं है, वो पासे सही नहीं है। तो देखिए पहला पासा ए में क्या है, एक चार और दो, तो एक और चार अपोजिट है, पासा नंबर जो स्थिति वन है वो खत्म हो गया, ऑप्शन ए खत्म हो गया। ऑप्शन बी एक छह और तीन, एक छह और तीन, ये एक तीन और छह, ये तो हो ही सकता है आपस में पड़ोसी, ये एक दूसरे का विपरीत थोड़े है तो पड़ोसी हो सकता है, तो बी नंबर ऑप्शन हमारा हो गया सही। ठीक है, सी नंबर ऑप्शन देखते हैं, एक पांच और छह, एक, पांच और छह, तो ये हो ही सकता है ना, एक का अपोजिट में चार है, पांच थोड़े ही है या छह नहीं ना है, तो ये भी हो सकता है हमारा, सी भी हो सकता है आंसर, ठीक है। तो डी देखते हैं, तीन दो और छह, तीन दो और छह, तो दो और छह यहां पर देखिए पड़ोसी है, अरे एक दूसरे का अपोजिट है, विपरीत है, तो पड़ोसी कैसे होगा, पड़ोसी नहीं हो सकता है। ये विपरीत जब है तो ये ये वाला इसका विपरीत है, तो ये वाला यहाँ पड़ोसी तो नहीं रह सकता है ना, कभी भी अपोजिट में होगा ना, तो डी ऑप्शन खत्म हो गया। और इन ऑप्शन के बाद भी आपको चार ऑप्शन दिया हुआ है, क्योंकि आपके पास तो दो आंसर निकल गए ना, तो कह रहा है केवल B B C D, B C D नहीं होगा, ए बी नहीं होगा, बी डी नहीं होगा, होगा क्या, केवल बी और सी, जिस जो भी बी और सी है यही सही पासा है, ये बी सी ही आंसर होगा। जो बी और सी स्थिति दर्शाया गया है, पासा ओरिजिनल जो है इस चित्र के अनुसार वैसा ही बनाया जा सकता है, ठीक है। आइए देखते हैं और अगला क्वेश्चन देखिए, फिर वही सिंबल है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी उत्तर आकृति प्रश्नों में दी गई आकृति को मोड़कर बनाई जा सकती है, ठीक है। चार ऑप्शन है, देखिए एक आकृति चिन्ह है आपके पास, चार सीधा है, चार कॉर्नर लाइन में खड़ा कर दिया है, सेम पिछला क्वेश्चन की तरह दो गो को आजू बाजू खड़ा है, सबों के अपने कलर किए हुए हैं, एक में क्रॉस है, एक में माइनस DICE है, पेट चीर दिया है, एक में पॉइंट है, एक पूरा कलर कर दिया है, स्क्वायर पूरा रंग दिया है, एक में छोटा सा स्क्वायर बनाया है, ठीक, और एक ब्लैंक है, पूरा छह परिदृश्य है। तो ऑप्शन दिए गए हैं, तो सबसे पहले ऑप्शन को भूल जाना है, हमें देखना है कि इसका अपोजिट कौन जाएगा। तो देखिए हमारे पास एक सिंबल ये वाला है, ठीक है, जो फुटंगर में है, जो साइड साइड में है, तो इसके साथ साइड में जो है उसी को इसका अपोजिट बना लेंगे हम, अपोजिट ये हो गया, ठीक है। उसके बाद सबसे ऊपर में देखिए ये है एक सर्कल का बिंदु है, ठीक है, तो इसका अपोजिट में एक को छोड़कर दूसरा क्या है, पूरा कलर किया हुआ, उसको छोड़कर जो ब्लैंक है स्क्वायर उसको ले लेना है, ठीक है। उसके बाद तो फिर हमारा पूरा जो पूरा रंगा हुआ है, ये पूरा रंगा हुआ है, ये पूरा जो रंगा हुआ है इसका अपोजिट में क्या होगा, जो स्क्वायर करके रंगा हुआ है, थोड़ा सा रंगा हुआ, स्क्वायर में थोड़ा सा रंगा हुआ है, यही हमारा ऑप्शन हो जाएगा, एक दूसरे का विपरीत कौन सा है। अब इसी से आंसर देख लेना है, तो आंसर नंबर चार में सबों को मिलाइएगा तो नहीं आएगा। देखिए पहला में क्या डॉट है और ब्लैंक है, सर्कल है बिंदु वाला, उसके बाद ब्लैंक है, तो ये अपोजिट है, तो ये कभी भी पड़ोसी नहीं हो सकते हैं।
ये निशान है दूसरा ऑप्शन में और ये निशान है, तो ये आपस में कभी भी पड़ोसी नहीं हो सकते, एक दूसरे के अपोजिट में है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन में देखिए ये निशान है और ये वाला निशान, ये तो हो सकता है, लेकिन इस निशान के साथ ये वाला निशान है तीसरा ऑप्शन में, तो ये दोनों एक दूसरे का पड़ोसी नहीं हो सकता, हमेशा विपरीत होगा। तो चौथा को मिलाना क्या है, ऑप्शन नंबर डी डायरेक्ट हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है, होना ही होना है, ठीक है ना। चलिए मिलेंगे अब आपसे अगले क्लास में नए चैप्टर के साथ। अगर इस चैप्टर में कहीं कोई समस्या हो, कंफ्यूजन लगे तो आप कमेंट करें, ठीक है, फिर से एक क्लास दिया जाएगा। धन्यवाद।